So hi guys welcome और welcome back to my channel this is Ragini जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ हरा मटर, जिसे कि बंगाल में बोलते हैं मटर मटर सूटी I think yes and ये है आलू मैंने काट लिया है एंड यहाँ पर मैंने मसाले की जो जो मसाला में डालना है वो काट लिया है। मैं बनाने जा रही हूँ निमोना, जो कि यूपी के भाषा में बोलते हैं। अभी ठंड का सीज़न है तो सबके घर में बनता होगा निमोना। सो गाइज़ मैं कैसे बनाती हूँ, मैं वो आपको आज दिखाने वाली हूँ मेथड कैसे बनाते हैं। सो गाइज़ यहाँ पर मैंने मटर को छील लिया था, जैसे कि आपको पता है एंड इसे वॉश भी कर लिया अच्छे से। आलू भी आपको जितना बनाना है आप उतना ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई को रख दिया है, गैस पे, गैस ऑन है। अब मैं इसमें डालूँगी ऑयल। सरसों के तेल में मैं बना रही हूँ। कॉमन सी बात मतलब हम लोग अधिकतर सरसों के तेल में ही बनाते हैं एंड जो डाइट मेंटेन करता हो वो रिफाइन वगैरह यूज़ करता हो। थोड़ा मैं यहाँ ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि सब्ज़ी हम ज़्यादा बनाएँगे। ये निमोना हमारे पापा की ना फेवरेट है। जैसे कि आपको पता चल गया होगा, अभी मैं आ गई हूँ कोलकाता। सो गाइस मैं यहाँ पर दूँगी, आपको मैं बताती हूँ, मैं इसको अच्छे से मिक्सी में इसे एकदम बारीक वाला नहीं, हल्का सा मोटा वाला होता है ना, वैसा पीस लूँगी, आपको दिखाती हूँ। मैं पहले इसे जार में रख लेती हूँ। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, आप कैसे बनाते हैं, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। सो गाइस यहाँ पर मैं हींग का दी हूँ तड़का। हींग मतलब गानी भी बोलते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं इसे। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी और इसमें डालूँगी मैं आलू। थोड़ा आलू को फ्राई करने के बाद मटर डालेंगे। ऐसा आपके साथ भी होता है क्या? पता है मेरे साथ ये छन छन वाला ज़्यादा होता है, पता नहीं क्यों, क्योंकि मैं ऊपर से ज़्यादा डाल देती हूँ इसलिए लगता है। तो इधर मेरा आलू फ्राई होगा, तब तक मैं उधर मटर को पीस लूँगी अच्छे से, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो गाइस देखिए ऐसे पीसना है, एकदम आप पतला महीन भी मत कीजिएगा एंड मोटा भी मत, हल्का सा ना दरदरापन रहेगा तो वो खाने में अलग ही स्वाद आता है।
सो गाइस मटर पीसने के बाद कुछ इस तरीके से हुआ है एंड इसमें कुछ दो चार दाने मैं इसे इसमें डाल दूँगी ऐसे ही खड़ा ही तो अच्छा लगेगा। Now guys यहाँ अभी मेरा आलू थोड़ा फ्राई हो रहा है, अभी फ्राई नहीं हुआ, हल्का रेड सा हो जाएगा, उसके बाद मैं डालूँगी ये पीसे हुए मटर। तब तक गाइस मैं इसमें मसाला इसका बना लेती हूँ। जैसे कि आप देखो मैं इतनी हरी मिर्च डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालूँगी, चार पाँच कलिए हैं। एंड फिर ये है जो कि हरा लहसुन का पत्ता, ये मम्मा ने मतलब मम्मा ने उगा के रखा था बगल में पार्किंग में। मम्मा मटर एंड सॉरी धनिया एंड लहसुन ये हमारे घर की है, <laughs> घर की खेती की है। तो ये हरी वाली जो लहसुन होती है ना, वो ज़्यादा स्वाद आता है इसमें। इसको मैं डाल देती हूँ एंड में कुछ धनिया का पत्ता। फिर इसको भी मैं अच्छे से जार में मसाला बना लूँगी उसके। एंड गाइस मसाले में मैं अदरक डाल रही हूँ थोड़ा सा, और थोड़ा सा जीरा भी डाल दे रही हूँ, इससे मसाले का स्वाद ना और अच्छा लगेगा। फिर इसे मैं अच्छे से पीस ले रही हूँ। अभी मेरा आलू जैसे कि आप देख सकते हैं फ्राई हो रहा है, हल्का रेड रेड हो रहा है। तब तक मैं मसाला तैयार कर लेती हूँ। गाइस यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा आलू फ्राई हो गया है, रेड रेड सा हो गया है, इसलिए मैं आलू यहाँ से अब निकाल ले रही हूँ। गाइस यहाँ पर मैं आलू जैसे कि आप देख सकते हैं निकाल ली एंड यहाँ पर अब मेरा हो रहा है मटर फ्राई हो रहा है। इसको थोड़ा अच्छे से फ्राई करना पड़ता है because इसमें जो हरापन है वो थोड़ा गायब हो जाए, हल्का सा ब्राउन ब्राउन सा दिखने लगेगा तब तक आप इसे फ्राई कीजिएगा। एंड उधर मेरा मसाला भी रेडी हो गया है, ये तब तक फ्राई हो जाए उसके बाद मैं डालूँगी इसमें मसाले। तब तक आप वेट कीजिए। गाइस इस मसाले में मैं बस ऐड करूंगी हल्का सा हल्दी, क्योंकि जहाँ तक मैं सुनी हूँ हल्दी तो ऐसे फायदेमंद होती भी है, बट हमें सारे सब्जियों में डालना जरूरी होता है, इसलिए मैं इसमें हल्दी डाली हूँ। वैसे आपको पता है ये ग्रीन ही रहेगा, येलो नहीं होगा। अभी मैं आपको मिक्स करके दिखा, देखिए ये बन गया, रेडी हो गया मेरा मसाला। अभी हो रहा मेरा मटर फ्राई। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा मटर ना मतलब sixty to seventy percent fry हो गया है। तो इसमें मैं बीच में ऐड कर दे रही हूँ जो फ्राई किया हुआ आलू है उसको डाल दूंगी, तो दोनों साथ में फ्राई हो जाएंगे फिर से। सॉरी आवाज़ बहुत तेज हुआ।
और साथ में मैं इसमें डाल दी टमाटर। टमाटर इसमें डालने से ना इसका स्वाद और ही बढ़ जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। आलू, मटर, टमाटर तीनों हो रहा है फ्राई। इसको अच्छे से मिक्स करके हम ढक देते हैं कुछ टाइम के लिए। ये थोड़ा स्टीम भी लग जाएगा, स्टीम एंड नीचे से आग तो निकल रहा है, दोनों से अच्छे से पक जाएगा। उसके बाद हम डालेंगे मसाला। सो गाइज़ अभी तक मैं नहाई भी नहीं हूँ एंड रात को फ्लैट से आके ड्रेस भी नहीं चेंज किया है। एंड इधर बेबी है, सो रही है। उधर मशीन लगा हुआ, कपड़ा धो रहा है, बेबी सो रही है। हम आपको दिखाते हैं because baby ना सुबह बहुत जल्दी उठ गई थी। बेबी सुबह जल्दी उठ गई थी क्योंकि बेबी को सुबह जल्दी उठने की आदत है नहीं बट यहाँ पर मामू का आवाज़ सुन के उठ गई थी। मामू के साथ दुकान पे भी, शॉप पे भी चली गई थी। एंड वहाँ से आने के बाद, वहाँ से आने के बाद नहीं, वहीं पर सो गई। यहाँ पर मैं मशीन लगा दी हूँ। कपड़े धुलाई हो रहा है। और मैं आपको मम्मी से मिला रही हूँ। मम्मी का तबीयत जैसे कि आपको पता ही है, ठीक नहीं है, जैसे कि देख सकते हैं। हमारे आने के बाद भी मम्मी ठीक नहीं हुई। एंड अभी शाम को ले जाना मम्मी को डॉक्टर के पास। चलो हम सब्ज़ी फटाक से बना लेते हैं, उसके बाद रेडी हो जाएँगे, फिर खा के फिर आपको बताते हैं कैसे हुआ है हमारा सब्ज़ी। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, ये पूरे अच्छी तरीके से भुना गया है हमारा आलू, मटर, टमाटर। इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं अब मसाला, जो कि हम बना के रखे हैं। आज हम बनाएँगे ग्रीन ग्रीन वेजिटेबल। सच में ये मुझे बहुत टेस्टी लगता है। ये चावल के साथ खाएँगे ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ख़ासकर हमारे पापा को ये बहुत ज़्यादा पसंद है। मसाला दो दो मिनट हम अच्छे से भून लेते हैं मसाले को, फिर उसके बाद हम ऐड कर देंगे पानी। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं मसाला पकड़ने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। जितना आपको रखना हो आप उतना डाल सकते हैं। मैं यहाँ थोड़ा तरी ज़्यादा बनाऊँगी क्योंकि इसे खाना है राइस के साथ। राइस के साथ तरी ज़्यादा लगता है। एंड ये कुछ टाइम के लिए मैं इसमें अभी नमक डालना है, सॉरी भूल गई, नमक डाल के।
तो इसमें मैंने डाल दिया नमक। आपको जितना खाना है उस हिसाब से आप नमक डाल सकते हैं। अब गाइस इसे हम रख देंगे पकने तक पकने तक। उसके बाद तब तक ये पक जाता है। और तब तक मैं नहा के रेडी हो जाती हूँ। फिर पापा आएँगे, फिर हम साथ में बैठ के खाएँगे। आपको भी खाना है तो आ जाइए। सो गाइज़ इसको हम ढक करके रख दे रहे हैं, तब तक ये पक जाए। सो गाइज़ जैसे कि आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। मेरा निमोना बनके रेडी हो गया। अब बस खाना है। और साथ में मेरा ओनू भी सो के उठ गया है। ओनू खाएगा। क्या खाएगा बेटा? चीज़। ओनू अभी उठी है। वो मामू को ढूंढ रही है, नानी को ढूंढ रही है, किसी को देख नहीं रही है ना इसलिए। नानी नहा रही है। क्या हुआ? मामू आपके लिए आइसक्रीम लेने गए हैं। मामू के पास जाना है। बेटा मामू आ रहे हैं। ठीक है, आप फ़ोन कर दो मामू को। सो गाइज़ यहाँ पर मेरा निमोना हो गया है रेडी। अब मैं इसे करूँगी सर्व और फिर हम खाएँगे। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Bye bye.